Hello everyone this is Pawan Sharma and guys let's talk about intraday stocks for 18th of October in this video और अगला वीक कैसा रहेगा फ्रास उसके बारे में रेकाब भी करेंगे so that you can understand की nifty और बाकी जो index की moment कैसे आप जज़ कर सकते हैं और अभी तक आपने हमारे चानल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज बात शुरुबात करते हैं nifty के साथ में nifty की जो closing है वो है 18388 की उमीद नहीं था कितना rise हमें यहां से मिलेगा अगर आप यह trend line याद हो आपको जो नीचे की trend line थी वो as it is है अब यह यहां से bounce किया है अब हमारे पास में यह छोटा सा hurdle है अगर आप यह trend line देख रहे है यह hurdle है यह hurdle है somewhere close to I think 18360 के round 18360 के round का hurdle है अगर यह break हो जाता है तो 450 से लेके 500 के level हमें आसानी से देखने को मिल जाएंगे लेकिन यह कैसे possible है वो देखते हैं अगला week जो है वो nifty के majors का जो है result है अगर आप बात करें reliance की जिसका contribution 10.6% है हिंदुस्तान उनिलेवर 3.16 ऐसे न पेंट 1.91 अल्टराटेक 1.12 नेसले 0.91 HDFC GSW Steel 0.8 और जो है टाटा कंजूमर 0.6 तो सब मिला के जो है 20.15 का percentage का मालकिश लिए इतना contribute करेंगे सब मिलके तो अगर कोई जो है एक umbrella जो है या बास्किट जो है अगर 20% का हो और सारे के सारे अच्छे result प्रवाइड करें तो आप समझ सकते हैं market कितना उपर जा सकता है दूसरी बात आपको यादा last time मैंने कहा था कि bank nifty strong show कर रही है movement तो अगर आप notice करेंगे last trading session में bank nifty almost 700 का rise किया अच्छा ये बात मैं आपसे बहुत बार कहता हूँ जरूरी ने की same day बोलते ही stock भागे आपको strength का पता होना अच्छी कि यहाँ पे strength gain कर रहा है बिस आपके लिए वही important है उसके बात आपको focus करना पड़ेगा कि जैसी rise शु resistance था जैसे break हुआ अब देखेगा 39 को भी cross कर चुका है तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखने है तो अभी जो momentum है वो bank nifty में बाकी है हो सकता है अगला जो है 39 500 का target हमें देखने को मिले plus ये मिलकर दोनों nifty को rise करा सकते हैं तो हमारे पास में ये level आराम से achieve होते हुए अग इसके लावा और भी बहुत सारे जो है stocks अपना result पोस्ट करेंगे तो market को cheer रख सकते हैं वो और market को lift भी करा सकते हैं और हमें जो है सब ये ध्यान रखना है कि एक-एक level को आपको achieve होते हुए देखना है और जैसी वह level achieve हो जाता है अपनी उस position से अपना profit book कीजिए अगली की जो है ध्यान उसके बाद में शुरुवात हो जाना चाहिए अगर हम बात करें अब intraday के लिए तो जैसे मैंने कहा 18 360 ऊपर है और नीचे की तरफ जो है यहाँ पर आएगा लगबक सब 18 280 से लेके 290 के बीच में ये आपके लिए फिलहाल current levels हो हो जिनके उपर हम intraday में nifty को trade करेंगे अगर ये level break हो जाता है जैसे मैंने आपको इतने सारे events बताए उसके basis पे plus bank nifty में और लिए breakout आच चुका है तो थोड़ा सा और lift करें अगर उसकी वैसे breakout होता है तो अराम से आपके target 500 के achieve कर सकते हैं और अगर नीचे आके भी वो support लेके bounce करे तो भी आप यहाँ प कह सकते हैं 500-600 के आसपास अभी sell on rise बिल्कुल मत कीज़ेगा नुक्सान आ जाएगा हो सकता है तुरवासा dip करें वापिस से भाग जाए तो फिलाल हमें buy करना है 360 ओपर sell नहीं करना है एक dip पे जरूर आप जो है buy on rise कर सकते हैं until it break this level और अगर ये नीचे का trend line जो बहुत लं बहुत दूर है almost आपके पास में 200 points से ज्यादा दूर है तो अभी इसका ध्यान ना रखें फिलाल हमें in levels के ओपर ध्यान रखेंगे और देखते हैं कैसे trade करना है अगला हमारे पास रहेगा वो है bank nifty bank nifty को अगर आप notice करेंगे तो आज की जो closing है वो 340 की है 39 340 ऊपर की तर जो है हमारे पास बड़ा target शायद ना हो लेकिन 400 से हम 100 150 points का buy करेंगे अगर वो यहाँ पे resistance face किया तो वापिस से 39 के level आपको देखने मिलेंगे को यह profit booking होगा तो आप यहाँ पे sell definitely कर सकते हैं once it start breaking 39 500 from above तब आप उसको sell कर सकते हैं और buy करेंगे 400 के उपर नीचे की तरफ हम यहाँ पे निकल के आएगा basically तो 39 200 के नीचे आप sell करेंगे फुरा target of 39,000 अगर यहाँ पे आके bounce करता है तो भी आप buy कर सकते हैं और break करता है तो आपके लिए पहला target रहेगा 39,000 का उसके बाद में अगला target रहेगा यह वाला 38 800 का तो ऐसे हम जो है bank nifty को trade करेंगे in recap our first pick was HDFC life जिसमें buy था 705 which never got achieved यहाँ पे है और अगर sell की बात करेंगे तो 698 था तो आपको यहाँ मिला from there अगर आपने 45 minute का rule देखा होगा तो यह almost आपको 2 रुपे का profit पे निकला होगा अगर आपने hold किया होगा तब जा के आपको throwout profit मिला होगा otherwise you can say exit on cost will be in HDFC life then we have Aditya Birla fashion 272 never got achieved touch हुआ पे तो आप यहाँ से sell कर सकते थे जैसे मैं आप से हमेशे कहता हूँ 268 का आपके पास sell था तो comfortable एगर आप जो है तींचा candle लेंगे तो आपको यहाँ से लेके and then it hit our almost second target on the sell side then we have MGL MGL ने तो gap of open किया और gap of open होते ही सीधा fall करना शुरू किया 1080 हमारा resistance था तो उसी के ऊपर जाके भी उसने अपने आपको काफी देर तक hold किया but hold नहीं कर पाया and then a fall लेकिन यहाँ पे आने के बाद में आपके पास में ज्यादा choice नहीं बचे होगी कि buy side में और sell side तो हमारा 1065 था that never got achieve last में आके achieve हुआ होगा so अगर आपने on support उसको sell किया था which was resistance 1080 तो आप कुछ profit हुआ होगा otherwise no trade then we have reliance, reliance का भी भी मैं यह कहूँँगा कि 2720 का इसका level आप ध्यान रखिएगा यह level मुझे ऐसा लग रहा है कि break करने के बाद में कुछ नेज़ तो 2900 या 3000 के level हमें देखने मिलेंगे और वैसी भी result आने वाला है अगर आपने breakout के आसपास trade कर रहा है तो बड़ा profit हो सकता है फिलाल no trade for last trading session friends अगर आप trading को secondary source of income बना चाहते है और आगे चलके primary source of income then you must know all about the technical analysis आपको trend का पता होना चाहिए buy का पता होना है demand supply का पता होना चाहिए support resistance market कहां ले रही है कब आपको future option trade करने चाहिए when to exit from so that आपको ज्यादा loss नहीं हो how to find and trade swing trades अगर time कम है तो आपको option से कैसे पैसे बनाना चाहिए यह सब knowledge आपके पास में होना बहुत जरूरी है and in case you want to learn all these things then we do provide technical training for which you can whatsapp and inquire further for our training programs in stock selection our first pick would be HDFC bank नहीं लाइफ नहीं HDFC इसमें हमें क्यों पेक किया है पहले देखेगा पहले यह हाई था हमारे पास में यही उसने low बनाया फिर उसने वहां बनाया low फिर भी वही है इसका मतलब यह है कि यह support इसको अच्छा मिल गया है और यहां से आज उसने फिर से rise किया है तो कल अगर यह अपने high which is somewhere close to 2880 अगर कल 2820 के उपर trade करना शुरू कर देता है HDFC तो एक अच्छा buy हमें मिलेगा क्योंकि वही उसका current resistance है और target आपके लिए यह मिलेगा जो मैंने 2880 लिखा था आराम से आपके लिए बड़ा move आ सकता ह है तिल 2880 लेकिन expectation बड़ी रखें लेकिन आप जो है हमेशा अपने market के against जो है साथ चलेंगे not against market के साथ चलेंगे तो जो levels हम target 1, target 2 है उसको follow करेंगे लेकिन बड़े target को हम chase कर सकते हैं इसलिए मैंने इसको pick किया लेकिन अगर यहीं पर resistance phase किया और 2800 के नीचे उसने आ के fall क करना शुरू किया तो वापस से 2720 के target भी नीचे एक तरफ ready हो जाएंगे तो दोनों तरफ अच्छे levels आपके लिए available in HDFC, then we have Amarajah battery, Amarajah battery क्या कर रहा है यहाँ पर लगाता resistance phase कर रहा है यहाँ पर support ले रहा है, अब situation क्या है अगर या तो यह break हो, अगर यह line break होती है तो dip क करेगा तो आपके लिए cell बनेगा और अगर इसने यहीं पर resistance phase किया तो पहला target आपका आराम से 775 तो ready है, bounce किया तो और अगर यह break हो जाता है तो फिर हमारे लिए 800 के target ready हो सकते हैं दा higher side, तो अगर आप notice करेंगे तो नीचे भी हमारे लिए equal opportunity है और bounce back के बाद में बाइंग bearish engulfing के बाद में जो लास्ट पैटर ने bearish engulfing है अगर bearish engulfing की बात करेंगे उसके बाद में जो है आपके पास में as a support use कर रहा है तो अगर यह support break हो जाता है तो एक dip आएगा और dip के साथ आप करेंगे sell लेकिन अगर इसने यहीं पर अपने आपको hold कर लिया जैसे को होता ह में और support भी उसने वहीं लिया जहाँ पर पहले resistance था तो आपके पास ज्यादा chance होते है bounce back के as compared to breaking down तो अगर वहाँ से bounce back करता है तो एक अच्छा जो है rise आपको मिलेगा तो वहाँ आप buy कर सकते हैं level support के लिए में आपको provide कर रहा हूँ then we have हिंद petro हिंद petro क्या कर रहा है resistance यहां पेस कर रहा है और resistance ऐसा लग रहा है कि 330 का जो level है उस पे पहले भी आपने देखा होगा hit किया था 330 अब उसके उपर से closing तो दे दिया है आज का 331 का है लेकिन यह sustain करेगा नहीं करेगा अगर इसने 331 को sustain कर लिया तो एक अच्छी rise आ अगर यह level break हो जाता है तो वापिस से try शुरू होगा 320 के round ब्रेक 340 नीचे गिरता है तो 320 के targets आपको बहुत आराम से देखने विल जाएंगे तो इसलिए हिंद petro को pick किया गया है support की levels में आपको नीचे provide कर रहा हूँ जाने से पहले channel को subscribe पर आ वीडियो को like कर रहा मत भू description box में कुछ links available जिनको आप यूज कर सकते हैं और for any kind of training inquiry you can whatsapp on these number for further information.